सब करें आप सबका ईूंट स्ट्रेट्ट समझेंました और इस सेक्षन में देखिए हमारे पास जो सेक्शन है यानिके आमसरा क्लास स्लाने का या योटूब पर आनेका जो भी दरीका है थोड़ा इफ्राइन डिपरेंट इस तरह से है कि हमारे पास पूरे समय नहीं है कि दिन वबर हम किसी नी किसी topic को लेकर YouTube पर आएं तो हम पूरी तरह पूरे दिन नहीं रह सकते हैं तो हमने topic section था रखा है इसके पहले आपने दिखा होगा कि कि just your choice एक section चल रहा था तो वो कब तक चलता है जब आप questions अपना भेजते रहते हैं वो चलता है अन्य था कि स्थिती में जो top questions है वो आते हैं तो वो एक section है दूसरा दूसरा section से है कि आप हमारे साथ जुड़े हैं ग्रुप बनाए हैं तो particular किसी class का चल रहा है या किसी competitive exams का चल रहा है तो वो online नहीं है अब बहुत आपके द्वारा क्योंकि आपके शंख्या में उस तरह के मिलती नहीं है और इसलिए online live नहीं है फिर भी आप questions भेजेंगे तो छोटा questions बड़ा questions कोई भी questions होग उसको हम वीडियो के मध्यम से आप तक पहुंचेंगे हैं अगर आप subscribe करके एक group के बहुत सारे लोग हमें message करते हैं क्योंकि हमारे class की तरह चलता है ऐसा नहीं कि हम दिन अबर लगा रहा है कोई नो कोई तो आएगा ऐसा नहीं हमारे class की तरह चलता है या physical classes on meet पे हमारे classes च तरह का है और दूसरा physical classes है तो आप सबसे निवेदन है कि अगर आप किसी भी competitive exams के तैयरी कर रहे हो या फिर किसी class में हो पर्टिकुलर class के हो अपना जो भी topic है या chapters है उसमें आपको problems है तो इस sections के अंदर हमें भेजे इसके लिए आप comments box में भेज सकते हैं या फिर हमारे इ इस्तिमाल कर सकते हैं आप केवल और केवल whatsapps के लिए और उसमें क्या करना है आपको chatting link कर पाउंगा में whatsapps है आप केवल जो समस्या है वो समस्या को कॉपी किजिए यानि कि उस questions को कॉपी किजिए अगर कोई chapters है तो तो comment section में भी लिख सकते हैं आप comments करके हमें कि इस chapters में इस class की या किसी particular exams की commentary exams की समस्या है तो पूरा chapter आएगा आने था कि आपका question इस पर भेज देगे वो questions आएगा जैसे यह questions पूछा गया है तो वो questions आए हुए है चलिए आप हम लोग देखते हैं कि वो questions क्या है पहला है कि 6 to the power 6x to the power 6 equal to 6 to the power 2 to the power 3 है तो x कमाने है अगर ऐसा है जिसे कि इंगलिस में है कि 6x to the power 6 that is equal to 6 to the power 2 to the power 3 then find the value of x तो इसमें x हमें निकालना है तो एक से जियाद रखना आप कि यह bracket के बाहर है और power है मतलब दोनों का same power है यहाँ हो गया 6 to the power 6 into x to the power 6 लेकिन यह power का power brackets में नहीं है तो यह power to the power बनेगा तो सबसे पहले इसको लिजी आप 2 to the power कितना हो जाएगा 2 to the power 3 is equal to 8 यानि कि यह हमारे पास है 6 to the power 8 अब यह product है इसको हम लेंगे तो यहाँ पर यह क्या हो जाएगा x to the power 6 और यह आकर इदर divide हो जाएगा 6 to the power 8 और 6 to the power 6 तो यह हो जाएगा 6 to the power 8 minus 6 that is equal to 6 to the power 2 ठीक है तो यह values हुआ अब x की value हमें निकालना है तो बहुत सारा इसमें rocket science की जरूरत नहीं है simple साई calculation था exponentials का फिर भी साइद हमारी बातों को आप दियान सा सुनेंगा पूरा वीडियो देखेंगे तो मैं बोल रहा हूँ कि हमें इससे मतलब नहीं है हमारे वीडियो पर आपने देखा होगा कि 5th class के बिहार बोर्ड के questions गए हुए क्यों क्योंकि वो बच्चे मांग करते हैं बच्चों के मन में आया कि हम भी कुछे कमेंट्स कर दे बहुत सारे बच्चे माबब के लेकर देखते रहते हैं उन्होंने कमेंट्स किया उनके लिए गया तो यह questions कितना छोटा है कितना बड़ा है यह समस्या नहीं है आपकी जो समस्या नहीं आघ तो हम तक पहुंच आइए वो छोटा हो पड़ा हो हमको फें और कुछ भी नहीं जाहिए कि नहीं कोई आई सा कोई नहीं बना सकता मैं बना रहा है यह एसा नहीं जो यह हो जाएगा 6 to the power 2 by 6 और that is equal to 6 to the power 1 by 3 और इस terms को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं cube root of 6 और यह C में है और यह आपता option हो जाएगा ठीक है और simple calculation था फिर भी हमने बनाया तो यह आप जान लें कि आपना सोचे कि छोटा है पाचवी class का है, दसवी class का है या किसी छोटे competition का है, बड़े competition का है भैंकर सा नहीं दिख रहा है यह आपको कि बहुत बड़ा सा नहीं दिख रहा है यह question से तो वह इसा नहीं सुचने है आपको जो भी किसी भी क्लास के हूँ, आप इंदी मीडियम हो, इंगलिस मीडियम हो, कोई भी हो, कमपटिटर्स हो, कोई भी हो, आप जिस शवाल पर प्रोब्लम्स आ रही है, कोई भी हो सवाल हो, क्योंकि कोई छोटा नहीं होता है, छोटा सवाल आया है, बड़ा सवाल आया तो कोई भी सवाल औन एवन मार्किंग नहीं होती है, सारे सवालों के लिए मार्क्स एक जैसा ही होता है, तो जो सवाल आपको प्रोब्लम क्रेट कर रहा है, वो हमें यहां तक पहुंचाएं, आपके सवालों का जवाब उस तरीके से पूरे डीटेल्स में समझाते हुए दिय तो मैं भी आपसे भी करता हूँ, आप अगर नए हैं तो पले सब्सक्राइब कर लें, और सब्सक्राइब करें, नहीं करें, कोशन्स आपको प्रोब्लम कर रहा है, तो नंबर समने दिया, उस पर आप कोशन्स बेज़े, आगर बना रहे हैं आप एक से कोई भी चेप्टर स सब भीजिए, लेकिन एक बार अपने से भी कनफर्म कर देज़े कि एक सब तरह के जो कोशन्स हो, यानि कि जैसे हमने कोशन्स बनाया है, उसी तरह कोशन्स आगे भी है, वो भी आपको नहीं आ रहा है, तो उसमें से एक भीजिए, एक हम बनाएंगे, बाकी आप प्रेक्ट से आगर वो सिमलर ना हो, सिमलर हो तो उसमें से एक बाकी जैसे है, अलग अलग टाइप्स के है, तो सारे हमें फोटो कपी किजिए, भेज दीजिए, हम जब बोर्ट पे ले ले लेते हैं, तो हम अपने मोबैल से डिलिट कर देते हैं, तो हमारा जो इस्टोरेज है, वो भर तथा एक और वाई एक पुर्णांक है, तो बारह एकस वाई का मान ग्याद कीजिए, इंगलिस में पढ़ेंगे, इसमें भी सिम्पल कल्कुलेशन है, लेकिन थोड़ा सा प्रिजन्स अफ माइंड की जरूत है, इसको आप कर लिजिए, ये कितना हो जाएगा, 3 to the power, 3 to the power, 4, equal to 81 होता है, इसका power x, और ये उपर चला जाएगा, तो ये 5 to the power 3, 3, minus 3 का power, sorry, power इसका 3 रहेगा, इसका power 3 रहेगा, केवल minus y का power, ठीक है, अब ऐसा हमने क्यों किया, इस 3 को समझ लें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है, कि लोग ट्रिक्स तो बताते है, जो short calculation मैंने इसके पहले बहुत वीडियो में आपनों देखा होगा, कि short tricks में, short calculation में, मैं भी बताता हूँ, कि short में कैसे calculate कर लेते हैं, उसको लोग tricks करते हैं, उसमें बताते हैं, लेकिन आगे नहीं बताते कि वहां क्यों ऐसा करेंगा, ये चीज़ें हमने किया, और जो यह आप concepts बोलूँगा, वो concepts से यहां भी बोला जा सकता है, लेकिन जब तक आपके लिए बिल्कुल जनकारी सतीक नहीं होगी, तो फिर आप के वहल, short calculation की तरफ ध्यान देंगे, और आपका उस types के जैसे ही questions बदलेगा, थोड़ा सा भी उसमें changes होगा, types बिल्कुल दिखेगा और यही तो इक ही तो रखा है, लेकिन उसमें questions रहेगा, वो presence of mind से पकड़ में आता है, तो फिर आपको problem create हो जाएगी, लेकिन वो नहीं बनेगा, लेकिन अगर आपका concepts clear है, तो एक ही types के या आलग अलग types के उस concepts के अंदर जितने भी questions डाले जाएंगे, वो सब आप से बन questions में ऐसी कोई ज्यादा दिकत नहीं है, क्योंकि हम जो thoughts देंगे, वो केवल और केवल primary numbers के लिए, यानि prime numbers के लिए use करेंगे, तो वो better होगा, ऐसा नहीं कि इस questions में अगर वहाँ हम लो यूज कर लेते तो वो नहीं valid होता है, वहाँ भी हो जाता है, लेकिन ऐसा कभी आप न लेकर ही करेंगे, लेकिन यहां हो कोई चूटने वाली चीज नहीं है, फिर भी आप concepts के रूप में रखेंगे, हम ऐसा prime factors में ला देंगे, उसके बाद ही उसमें comparisons डालेंगे, तो यह हो जाएगा 3 का power 4x, क्योंकि यह bracket का अंदर है, और तब power लगा हुए है, तो इसलिए यह powers का power नहीं बनेगा, यह multiplied हो जाएगे powers आपस में, और that is equal to 5 का power minus 3y, अब यहां पर आपको presence of mind लगाना है, नो कि यहां कोई concepts है, इसके पहले जो आप इसी section में आप questions बनाए होंगे, तो आपको ऐसा हुआ होगा कि कई तरह कि यह तो powers similar हो जाते हैं, यह फिर बेस similar हो जाते ह powers के terms में, ठीक है, लेकिन यहां ऐसा कुछ नहीं होने वाला, यहां एक concepts की जुरत है, और वो concepts यह है, कि equality sign लगी हुई है, दोनु factors अलग अलग है, इनका अपना कोई भी, इनका अपना कोई भी terms जो है, यानि कि relation नहीं इनके बीच में, इसका power चाहिए जितने बना लो, इस पर पहुंचे गई है, और जब जो भी, दो numbers का comparison करेंगे, उनके बीच में कहीं भी कोई relation नहीं है, तो फिर उनको relate नहीं किया जा सकता है, किसी भी terms में, ठीक है, इस से related अगर दूसरा कोई question दिया होता है, माल लिजे कि, आगे कुछ और आपको calculate करना होता, जहां 3 या 5 का value रखके हमें निकला जा सकता था, वहां पर हम जरूर इसको converge कर सकता था है, कि 3 is equal to 5 minus 3y by 4x, या 5 is equal to 3 4x by minus 3y, यह हम लेकर calculate कर सकते थे, लेकिन यहां आप यह दो ही numbers में हमें comparisons करना है, तो बीच में equal sign जो लगा हुए है, तो यह तो बता रहा है कि दोनों equal है, लेकिन common sense का 3 और 5 के किसी भी multiples का कोई भी relation नहीं है, यानि कहीं पे भी 5 के multiples निकले और 3 के multiples निकले, common कहीं नहीं आएगा, यह दोनों दो way में चलेंगे, ठीक है, तो फिर यह दोनों equal कैसे हुए, तो यहीं presence of mind लगाना है कि वैसा एक integer है, और वो integer से 0, यानि कि x is equal to 0, और y is equal to 0, तो य यहां से हमें क्या मिल जाएगा, यहां से हमें मिलेगा कि 3 का पावर 0 हो जाएगा, क्योंकि 0 किसी numbers में है, किसी भी numbers में अगर हम multiply करेंगे तो उसको 0 कर देता है, तो यहां भी हो जाएगा वेश ही, 5 का पावर 0, अब क्या यहां पे relation हुआ, तो relation यह हुआ कि चाहे वो संख क्या 1 हो जाती है, यानि कि यहां 1 is equal to 1, यही एक point से जो इस equality sign को satisfied करेगा, इसके अलावा कोई integers नहीं है, जो इस relation को satisfied करेगा, इसलिए x is equal to 0 और y is equal to 0, टर्म सो गया, तो 12xy is equal to क्या हो जाएगा, 12 into 0 is equal to 0, किसी भी संख्या में 0 से multiplied करेंगे तो क्या आएगा, 0 आजाएगा ठीक है, तो यहां पे जो options है, यह options गलत है, यह पहले questions का options आ गया है, प्रिंट करने में वो गलत हो जाता है, तो यहां पे 12y is equal to क्या होगा, 0 होगा, इस options को आप रहने दे, क्योंकि यह options जो है, पीशे वाला options की print हो गया है, तो यहां जो options होता, आपने जो भेजा था उसक options इसमें 1, 0, minus 1 ऐसा था जैसे मन लिए कि हाँ 1, 0, minus 1, 2 इस तरह का था 12 इस तरह का था तो उसमें से 0 आपका option हो जाएगा ठीक है इससे चलिए आप अपना questions समय भेजते रहिए वैसे हम request तो करेंगे कि आप आप चैनल को subscribe कर ले नए है तो और अपने दोस्तों को भी यानि के अपने ग्रूप में भी शेयर कर ले और वो शेयर करेंगे साइद उनको जोरत होगा तो वो भी subscribe करेंगे आपके करीब बात चीता अगर होती है तो उनसे आप subscribe कर वादे क्योंकि subscribe करने में आपका कुछ भी म हमें प्रसान मिलेगी तो हमसे जो सीखने वाले बचे हैं उनके लिए हम content से लेकर आएंगे तो आप यह मान कर चलिए कि आपको हमारी जरूरत नहीं है तो आपने subscribe करके हमारा मनोबल बढ़ाया और उन बच्चों के लिए आपका यह जगदान होगा कि वो जो बच्चे सीख रहे हम से उनके लिए हम ज्यादा से ज्यादा content लेकर आएं तो आप subscribe जरूर किजिए और अपने group में share करके भी subscribe करवाईए चैनल के लिए और आपको हमारी need है जरूरत है तो फिर आप हमें अपना questions हम तक पहुंचाईए और उसका हम कोशिश करेंगे कि ऐसा short से short calculations आपको अच्छे से thoughts को बताएं जिससे कि उस types की questions में आपको कभी भी problems नहों तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही फिर हम अगले वीडियो में कुछ और questions आए हुए जिसको हम यहाँ नहीं समनित कर पाए अलग chapter से थे तो हम फिर उसको अगले वीडियो में submit करेंगे तब तक के लिए आप सबका धन्यवाद थैंक्यो चाहें